हेल दोस्तों स्वागते आप सभी लोग का हमार इस यूट्यूब चैनल पर राइड विद मयूर पर और दोस्तों आज किस वीडियो बहुत ही इंट्रिस्टिंग होने वाला आज किस वीडियो में कम्पलीटली बात करने वाले कंपरिजन करने वाले है ट्रिवावन मॉडेल का एच एलेक्ट्रिक यस यूव वरसेज डाटा नेक्सों का एलेक्ट्रिक कार जो कि आप नेक्सों इवीज को कहते हो तो कम्पलीटली यह वीडियो जो बहुत ही इंट्रिस्टिंग होने वाला इस वीडियो हम पूरी तरस से कम्पलीटली करेंगे तो बने रहे इस वीडियो H electric SUV या electric car जो आप इसको कहते हो वो आपको 1126 km कारण देने वाले तो इसे कारण से यहापर जो मेरे काफी कमेंट आ रहे थी कि data nexon के बारे में आप दोनों का comparison करो तो guys बात करते हैं बैटरी के बारे में नॉर्मल जो आप जो घर पर socket वागर करो वो आप जो support नहीं करने वाला है company के तरह से बताई जा रहा कि यह fire charging वाला support करता है क्योंकि दोस्तों इसमें आप जो बैटरी वागरा है वो काफी बड़ी बैटरी जान काफी high features और काफी high performance की बैटरी आपर दी गई है अपने तरफ से setup हो गया रहा कर सकते हैं फाट-charge वाला support भी देखने को मिलने वाला है तो बैटरी के मामले में बहुत ज्यादा आपको है जो Triton Model H मिलने वाला है बट आपको इसमें सिर्फ उसिर्फ फाट-charge वाला support देखने को मिलने वाला है तो गाइज नेक्स हमारा पर point के बारे बात करते है range के बारे में range की बात करें दोस्तों तो अपको काफी बड़ा different आने वाला है बट हम यहाँ पर range की बारे बात करें तो Triton model यह में आपको 1126 km का range 1 charge में मिलने वाला है यहाँ पर जो मेरे को काफी comment आ रहे थे यहाँ रियल range इतना हो सकता है या नहीं हो सकता तो दोस्तों यहाँ पर जो है Triton model यह आपर जो इस electric SUV या electric car में यहाँ पर आपको solar panel इसमें use करने वाले new technology की solar panel इसमें power अगरा consumer करने वाला हो तो उसी कारण से इसकी range जो है increase होने वाले यह रियल range आपको 1126 km का नहीं देने वाले है रियल range आपको आपको लगबक यह company तो नहीं बता है बट इसमें आप जो technology इसमें use होईने वाले है कि solar panel इसमें use होने के बाद यह आप जो 1126 km का रिजवान चार्ज में मिलने वाला Triton model H में तो टाटानेक्सों की बाद करें तो टाटानेक्सों EV में आपको आपको यह range मिलने वाला 312 km का रिजवान चार्ज में मिल जाता है और जो आपको 60 मिनिट में 80% फास्ट चार्जिंग में आपको यह सपोर्ट करता है तो नॉर्मली टाटानेक्सों जो ही एक बहुत भेतरीन यान हैजबेक इलेक्ट्रिक कार है तो लगबग दोस्तों को टाटानेक्सों में 312 km का range आपको नॉर्मली अच्छा range में आपको देखने को मिल जाता है तो बात करें नेक्स पॉइंट के बारे में पावर के बारे में पावर की बात करें तो पावर में आपको याप जो है पंदरा सो एच्छ पीस में आप जो एक पावर मिल जाता जो के लगबगों जियरो से लेका 60 km पर टाप स्पीड जो है 2.9 सेकंड में आप जो पिक पावर लेता है तो दोस्त आपको Tata Nexon की बात करें तो Tata Nexon में आपको HP में पावर यहापर कंपनी नहीं दिया है जाए आपको Tata Nexon EV में 245 यहनेम का टॉर्क देखने को मिलने वाला है जो आपको 0 से लेकर 60 km पर तरफ स्पीड जो ए 4.6 सेकंड में देने वाला है तो दोस्त हम इसको कंपेर करें टा नेक्सों को Tata Nexon को Triton model H से पावर के बारे में तो पावर आपको ज्यादा तर आपको Triton model H में देखने को मिलने वाले है तो फाइनली दोस्तो अपने हम बात करते हैं वारेंटी के मामले हैं वारेंटी आपको क्या-का डिफ्रेंट आने वाला है कितना डिफ्रेंट आने वाला है दोस्तो ज्यादा तर यहापर Triton model H electric car या electric SUV की यहापर ज्यादा तर फीचर रिक्स नहीं हुए बट वो जितने फीचर से लिख हुए उसके बारें हम आपर जो है comparison कर रहे हैं तो दस साल की या दो लाग 41,000 या पर जो है किलोमेटर तक की वारेंट आपको देखने को मिलने वाले तो फाइनली बात करें तो नेक्स पॉइंट के बारे में लुक की बात करें तो Triton model H का लुक सबसे पहले देख लेते हैं तो Triton model H का लुक आपको बहुत ही बड़े मिलने वाला जैसे कि आपको यह अपको यह सेलिबरेटी वाली होती है तो इससे तर आपको यह लुक मिल बात करें तो Triton model H को यह बहुत ही ज्यादा प्राइस होने वाली है जैसे कि सेलिबरेटी बिजनसमेन वगेरा बड़े बड़े लोग जो है इस Triton model H को यूज कर सकते है क्योंकि इसकी प्राइस जो बहुत ही ज्यादा प्राइस होने वाली है तो Tata Naxon EV आपको यह बहुत ही अच्छे और बहुत ही कम अच्छी प्राइस में आपको यह पूरी तरह से कंप्लीड लिल नहीं हुआ है इसकी कुछ आपको यह आपको यह सेफटी के मामली है पर जो यह Tata Naxon में मिल जाते है जो कि Tata Naxonic वह थी रिन एंड बहुत ही अच्छी इलेक्टरिक कार कही जाती है तो दोस्तों बात करते है फाइनल इविनर के बारे में एंड प्राइसिंग के मामली में प्राइसिंग की बात करें तो Treton model E.H इस इलेक्टरिक कार है इलेक्टरिक की प्राइसिंग अभी तक लिए कस्टमर है बहुत सारे आपर जो मेरे कमेंट वगेरा आया रहे कि इसकी प्राइस कितनी है इस वे आपर Google पे वगेरा इसकी प्राइस वगेरा दिखाए जारे बड़ दोस्तों यह प्राइस जो है फिक् वेर इंडेक शोर्म का मिलने वाला है तो फाइनल दोस्त आपको बता दू कि यहापर जो वीनर की बात करें तो वीनर है आपर जो टाटा नेक्सों का EV बेस्ट एलेक्ट्रिक कार 2020 आडड दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक करें शियर करें चाहें को सब्सक्राइब करना ना भूले हम याप पर जो एलेक्ट्रिक वाइकन से रिल्डेट काफे सारी वीडियो इस चैनल पर लेकर आते रहते जो कि आप सभी के लिए इंपोर्टन एंड बहुत ही यापीजिंग वीडियो होते हैं तो चले दोस्तों मैं में तब को नेक्स वोर एसी एमेजिंग वीडियो के साथ तब तक दोस्तों गो गुरें गो एलेक्ट्रिक